नमस्ते साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि document update आप जो है वो aadharcard में कब तक कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं। देखिए अब जो है वो लास्ट डेट आने वाला है document update करने का। सो document update करना काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है दोस्तों, क्योंकि कई लोगों का यहाँ पे aadharcard के अंदर प्रूफ ऑफ एड्रेस यानी कि उनका एड्रेस बदल चुका है, सब कुछ बहुत लोगों का बदल चुका है। कई लोग जॉब की तलाश में कहीं और चले गए, मतलब कि कुल मिलाकर के एड्रेस कहीं ना किन्हीं का चेंज हो गया है। तो वो लोग अपना document update करके फिर से aadharcard में अपडेट करवा सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के जरिए, वो भी फ्री में, ठीक है। किसी भी प्रकार का कोई भी चार्जेस यहाँ पे पे नहीं करना पड़ेगा। तो काफ़ी आसान सा प्रोसीजर है दोस्तों, वीडियो को ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा, आपको ये क्लियरली समझ में आ जाएगा। देखिए इसके लिए आपको क्या करना है, तो आपको अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ जाना है और किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको टाइप कर लेना है UID, ठीक है। क्या टाइप करिएगा तो UID आपको टाइप कर लेना है और फिर दोस्तों इसे आपको जो है वो सर्च कर लेना है, ठीक है। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे पहले नंबर पे ही aadharcard का ऑफिशियल वेबसाइट आपको देखने को मिल जाता है, U I D I dot G O V dot in. इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और फिर यहाँ पे एक नया पेज आपको ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे भाषा पूछा जाएगा, तो जिस भी भाषा में आप कंफर्टेबल होंगे उस भाषा के साथ आपको आगे बढ़ जाना है। मैं यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर दोस्तों यहाँ पे जो है वो aadharcard का ऑफिशियल पेज आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा। अब आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है और नीचे आने के क्रम में पहला जो ऑप्शन नज़र आएगा वो गेट आधार का ऑप्शन रहेगा, ठीक है। जो सेकेंड ऑप्शन है दोस्तों वो आपका अपडेट आधार का है और इसी में कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपका update Aadhaar at enrolment update centre, check Aadhaar update status, update demographics data and check status, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं दोस्तों आपकी स्क्रीन के ऊपर नया पेज आ जाएगा। यहाँ पे कह रहा है welcome to my आधार और फिर नीचे कह रहा है लॉगिन, ठीक है। तो सिंपली लॉगिन वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब जैसे ही आप लॉगिन करते हैं दोस्तों यहाँ पे देखिए आपसे आधार नंबर पूछा जाता है, तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर इंटर कर लेना है और फिर यहाँ पे जो है ये कैप्चा जो देख पा रहे हैं इस कैप्चा को यहाँ पे इंटर कर लेना है, ठीक है। नीचे आपको सेंड ओटीपी का बटन देखने को मिल जाता है, इसके ऊपर क्लिक करके ओटीपी मंगवा ले। आपके आधार से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर में ओटीपी आ जाएगा। इस ओटीपी को यहाँ पे आपको इंटर करना है और फिर यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आधार नंबर डाल करके ओटीपी मंगवा लेता हूँ। तो दोस्तों फाइनली मैंने यहाँ पे आधार नंबर डाल दिया है, कैप्चा को भी इंटर कर लिया है। अब सेंड ओटीपी वाला बटन के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए ओटीपी भी दोस्तों कह रहा है कि ओटीपी जनरेशन सक्सेसफुल, यानी कि ओटीपी यहाँ पे सफलतापूर्वक भेज दिया गया और आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे ओटीपी हमारा आ भी चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए ये ओटीपी का जो है मैं इंटर कर लेता हूँ।
अब दोस्तों ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ पे लॉगिन का बटन है, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है, ठीक है। देखिए क्लिक करने के बाद आपके स्क्रीन के ऊपर एक नया पेज आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आप जो है ये सारे सर्विस को एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, आधार कार्ड के लिए पीवीसी कार्ड जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं, एड्रेस अपडेट कर सकते हैं और यहाँ से आप अपना आधार कार्ड को चेक भी कर सकते हैं। आपका आधार कार्ड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सिक्योरिटी रीज़न की वजह से मैं आपको ये दिखा नहीं रहा हूँ, बाकी आप जो है अपना आधार कार्ड यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे अब आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है और नीचे आने के साथ में दोस्तों यहाँ पे देखिए लिख करके आ रहा है document update, ठीक है। This service is free of cost till चौदह छः दो हज़ार तेईस, ठीक है, यानी कि 14 जून 2023 तक ये सर्विस जो है वो फ्री में है। बाकी इसके बाद भी आपका होगा, लेकिन इसके एवज में आपको पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है। तो यदि आपका किसी प्रकार का कोई गड़बड़ है तो आप अपना document update करवा सकते हैं, ताकि आप जो है वो फ्री में आप अपना जो आधार कार्ड है उसको अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर किन्हीं का कोई समस्या है तो यहाँ पे इस सेक्शन के माध्यम से अपडेट कर लें। तो चलिए इसके ऊपर क्लिक आपको कर लेना है और फिर दोस्तों यहाँ पे देखिए एक नया पेज आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा। आपको ये सब पढ़ना अगर चाहें दोस्तों तो आप पढ़ सकते हैं, बाकी अगर नहीं पढ़ना चाहें तो सिंपली नेक्स्ट वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। देखिए यहाँ पे नीचे में नेक्स्ट का बटन देखने को मिल जाएगा। अब फिर से कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं दोस्तों, ये इंस्ट्रक्शन को आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, बाकी आप जो है वो नेक्स्ट के बटन के ऊपर आपको क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। अब दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं यहाँ पे आपका कंप्लीट डिटेल देखने को मिल जाता है, जैसे कि नेम हो गया, जेंडर हो गया, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, ठीक है, ये सारा कंप्लीट जो है वो डिटेल आपको देखने को मिल जाता है। नीचे में देखिए लिख करके आ रहा है I verify that the above details are correct. तो यदि आपका ये सारा डिटेल्स जैसे कि name, gender, date of birth, आपका एड्रेस सब कुछ सही है ना, तो इस वाले चेकबॉक्स में आपको टिक लगा देना है और नीचे नेक्स्ट वाला बटन है इसके ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। तो मेरा सब कुछ सही है दोस्तों। चलिए मैं यहाँ पे जो है वो वेरीफाई कर देता हूँ, मतलब ये जो चेकबॉक्स है उसमें टिक लगा देता हूँ। अब दोस्तों नेक्स्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हैं ना, तो यहाँ पे देखिए अब आपको डॉक्यूमेंट्स कुछ अपलोड करने हैं। आपका वेरीफाई हो चुका है फर्स्ट स्टेप में, सेकंड स्टेप में आपको अपलोड करना है और थर्ड स्टेप में आपको सबमिट करना है, ठीक है। अब देखिए जो अपलोड वाला सेक्शन है ना दोस्तों, इसमें आपको क्या कह रहा है, तो इसमें आपको कह रहा है document size should be less than two M B, ठीक है। और नीचे देखिए कह रहा है supported file formats are J P E G, P N G and P D F. इसका मतलब है कि जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे दोस्तों वो आपका दो एम बी से कम साइज में होना चाहिए और साथ में आपका जो डॉक्यूमेंट है वो J P E G, P N G या फिर पी डी एफ के फॉर्मेट में होना चाहिए।
अब दोस्तों यहाँ पे देखिए कह रहा है कि please upload proof of identity document, ठीक है। तो आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए आपको यहाँ से डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेना है। देखिए लिख रहा है select valid supporting document type और यहाँ से देखिए यहाँ से आपको अपलोड कर देना है। जैसे ही आप अपलोड करेंगे ना दोस्तों, यहाँ पे आपका जो जीरो परसेंट लिख रहा है ना वो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला काम ये है कि आपको डॉक्यूमेंट जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इन सभी में से जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास में होगा वो आप अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए कह रहा है कि आ, यहाँ पे C G H S, E C H S, यदि ये सब डॉक्यूमेंट है तो ठीक है, अन्यथा जो बेसिक डॉक्यूमेंट है जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, पासपोर्ट हो गया, फोटो बैंक पासबुक का फोटोकॉपी हो गया, या फिर क्लास टेंथ का मार्कशीट हो गया, मैरिज सर्टिफिकेट, जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स होते हैं दोस्तों इसके विषय में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, ठीक है। पैन कार्ड हो गया या फिर आपका जो है वो वोटर आईडी कार्ड हो गया, तो ये सब डॉक्यूमेंट आप प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए यानी कि अपने पहचान पत्र के लिए दे सकते हैं। तो इनमें से जो आपको इच्छा है दोस्तों वो डॉक्यूमेंट्स आप दे सकते हैं। मैं यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड को सेलेक्ट करने के बाद कह रहा है view details and upload document, ठीक है। तो इस वाले जो सेक्शन से ये जो बॉक्स बना है ना दोस्तों, इस पे आपको क्लिक करके अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है। जहाँ पे आप फाइल में रखे होंगे वहाँ से आपको इसे अपलोड कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देखिए अगला जो है वो आपका please upload proof of address, ठीक है। एड्रेस के लिए आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो यहाँ से भी मैं आपको बता देता हूँ। प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए इतने सारे डॉक्यूमेंट दिए गए हैं दोस्तों, इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आप जो है वो प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए यूज़ में ला सकते हैं। जैसे कि मैं आपको कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स बता देता हूं। आपका बैंक अकाउंट का पासबुक होगा तो वो आप दे सकते हैं, अन्यथा आपके पास में पासपोर्ट होगा या फिर पासबुक का फर्स्ट पेज का फोटोकॉपी होगा वो दे सकते हैं, मैरिज सर्टिफिकेट होगा या फिर दोस्तों यहाँ पे इसमें भी वोटर आईडी कार्ड होगा तो वोटर आईडी कार्ड चल जाएगा, ठीक है। तो दोनों कंडीशन में प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए या फिर प्रूफ ऑफ एड्रेस, दोनों ही कंडीशन के लिए आप यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी मेरे पास वोटर आईडी कार्ड है दोस्तों, मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए कह रहा है कि view details and upload document, ठीक है। तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करके डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है। ये आपका जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट हो जाएगा और फिर यहाँ पे आपका वोटर आईडी कार्ड दिखने लगेगा। उसके बाद यहाँ पे जो चेकबॉक्स बना है दोस्तों इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और फिर यहाँ पे नीचे सबमिट का बटन है दोस्तों, सबमिट वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आपका सबमिट वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हैं दोस्तों, आपका जो आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट अपडेट का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है और इसके बाद आपका आधार कार्ड में जो नया आपने डॉक्यूमेंट डाला है उसके अनुसार से वो अपडेट हो जाता है। आपका एड्रेस भी वो कंप्लीट अपडेट हो जाएगा और आपका आइडेंटिटी भी अपडेट हो जाएगा। और इस तरह से घर बैठे आप अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ही सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है दोस्तों, ये जो सुविधा है ना वो आपका 14 जून 2023।
तक ही फ्री है। बाकी इसके बाद यदि आप करेंगे तो इसके एवज में आपको पैसे देने पड़ेंगे। सो काफ़ी महत्वपूर्ण है, समय से पहले आप ये सारा की काम जो है वो कर लें, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई समस्या रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में पूछे, निश्चित तौर पे मैं आपके सभी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करूंगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।